हाज जी स्टूडेंट्स, आज जैसी अपनी लस्टो क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे 17 चैप्टर, दा इटर्नल वाई, जिसनु के मुल्क राज अनन्द ने लिख्या हुया है, इस चैप्टर दी आप आज comprehensive explanation आते analysis कवर करांगे, यह वीडियो इस चैप्टर दी सीरीज द साथा पहला वीडियो होएगा, इस चैप्टर दा इटर्नल वाई, मुल्क राज अनन्द लिख्या हुया चैप्टर है, इटर्नल दा मतलब हुन दा है जी हमेशा सदीवी, वाई दा मतलब क्यों, एथे इस दा मतलब है कि कोई question है, जिदा जिकर है कि वो question दा answer नहीं मिला, कि यूज कर दे, इसे question नहीं दा है, वाई दा मतलब हुन दा है क्यों, तो क्यों वाली जड़ी जवाब है वो आंदा नहीं, वो हमेशा दा रह जान दा है इस दा मतलब भे थे, चैप्टर दा नाम, दा इटर्नल वाई, पाया गया, मुलक राज अनन्द साथे इंडियन रि वाटा समकाली, उसे समय जड़े हुए होन, इंडो इंग्लिश राइटर्स, जड़े कोंटेंपरेरी राइटर्स होई ने, पाकिस्तान चला गया, इंडिया दे बारे लिख दे रहे, जिसनों के बहुत ही चंगी तरह जान देने, इंटीमेटली दा मतलब होन दा जी, गुड़ा, बहुत ही नजदिक्की, उन्हों अपपा कहने है, कहते है, मेरा इंटीमेट दा मतलब क्यों हो गया, गुड़ा, एधे दा मतलब है, एधे एडवर्ब दे तोर्टे यूज होया जी, जी दा उन्टचेबल, बहुत ही मशूर नवल होया है, दा विलेज, अक्रोस दा ब्लैक वार्टर, दा स्वोर्ड दा सिकल, ता चार नवल जा नाम लिखिया गया है, जड़े के काफी जादा वैलन ने परसिद देने, His short stories, more than a hundred-y number, focus on the various facets of the Indian scenario, and reveals a lively sense of humor, a keen eye for the foibles of the people, a deep understanding of the subtle workings of the mind, and a warm sense of compassion and understanding, थोड़ी लंबी लाइन है, ये दे विचे गल कही गही है, ये जड़ी उन्या दियां, short stories ने, लगू कहानिया ने, ओ लगपग सौदे क्रीम ने, More than a hundred, मतलब थोड़ी ये सोतो ज्यादा ने, ये उन्हाने सड़े पार्ती सीन दे, अलग लग पहलू आनू है, facets, facets दा मतल उन्दा विटा, पहलू, उन्हान दा जिकर किता है, ते उदे विचे के sense of humor भी है, sense of humor दा मतल उन्दा है, जो जीजदा मजाकिया सुबा होगे है, उन्हान आपा केनने है कि इस बंदे इचे sense of humor है, ये ना दिया कहानियां चुभी ये सानू sense of humor दा टच मिल्दा है, अच्छा फेर ये ना दिया कहानियां दे विचे लोग का दिया जड़ियां foibles ने, foibles ना मतलू हम असफल तामा, failures, जड़ियां foibles ने उन्हान दा भी जिक अच्छी हुंदिया सड़िया, आप उन्हों अपा कंपेशन किस्ते दिया कार दे है, उन्हों कहने है, ओवर दा यह मुलक राजनन्द हैस इमर्जद आज ड़ॉयन एमंग writers and critics, liberal humanists and crusaders for various causes, समय दे दोरान मुलक राजनन लिख दे रहे ता एहे ड़ॉयन बन गे, ना ड़ॉ वदिया कोई writer, जीजदी के हिजदत होगे, उन्हों अपा कहने है, main writer, राइटर चो main बन गे, अलोचक बन गे, critics बन गे, humanist, humanist दा मतल हुंदा पेटा, मनुख बादी, जो मनुखा दियां गल्लां करता है, humans दियां गल्लां करता है, ओ बन गे, अते crusader बन गे, crusader दा मतल हु इस तरह दी छाप मिल दी है, मुलक राज अनन्द बारे, is looked upon as a pioneer and other figure, pioneer दा मदलों दे बटा मोड़ी, क्यों कई गल्लां चे सान्नों मोड़ी बने नजर आं देने, मतलब उना ने अपनिया कहानियां देविच अजहा जिकर किता है, जो पहला कदेनी जिकर होया, ता वो pioneer lost child and conqueror, उनने तिन prose points लिखी है, उन्हें प्रोज दा मतलब दा वार्तक होंदा है, मैं तो मुद्धन दसे है, जिड़े चे लेख आ जान्दे है, कहानियां आ जाते है, अपा prose कहने है, पोईम दा मतलब कवीता होंदा है, लेकिन prose points भी होंदी है, उन्हें किवे निया जिड़े आपा पढ़न जा रहे है, दो होर ने एक ता दा lost child है जी, दा conqueror है, दा lost child भेटा तो अड़े सलेबस चुनदी सी पता नहीं, उसी पड़ी है नहीं पड़ी सनुदा होंदी सी लिए, इड़े आ इंटरस्टिंग स्टोरी दा डरेक्स दा रीडर's attention towards the presence of an external inquisitiveness in a child who is anxious to know the how and why of things around him, देखो यह लाइन दे भीचे दस्या आगया कि कोई भी बच्चा होंदा है ना, तुसी भी बच्चे सेगे, तब तो अड़े अंदर भी बड़ी जिग्यासा सीया थे, एक word आया inquisitiveness, यह अपा जिग्यासा कहने है, जिग्यासा समझ देऊ, उत्सुकता, को स्वाल करता रन्दा अपने मावावने, जिदा जवावनू मिल्दा नी, many a times a child's innocent questions raise some really important issues that leave the elders too confounded to answer his strange queries, queries दा मदलो पेटा होई, प्रशन, से confound दा मदलो हुंदा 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 हुल्जना, जिग्यासा कई बच्चे दे जड़े स्वाल हुंदा हुंदा हुंद पनी जे हुंदेने, कई बच्चे आंदे स्वाल, पर कई बच्चे स्वाल स्वाल पुछे जान देने, जेड़े important issue ना related हुंदेने, जेड़े सड़े द्या आंच नहीं आंदे, बच्चा है जा स्वाल पुछलान दा, और ते होदे नो जेड़े elders ने, बड़े ने, ओ confounded हो जेड़े जान देने जान देने, यार भी आसी answer दिए कि एदा, इस question ना answer दिए, ए हुंदा है, मेरे ना दा बहुत बड़ी है, बच्चे कार देने स्वाल है, जा ए है जी तो अड़ा introduction चैप्टर यंग तर्किष केटस्ट्रफी, फोर्थ चैप्टर आट टाइनी सेंचिरी शामिलने, इना चारे लेसंस दी मैं कॉम्प्रिहेंसिव एक्स्पलानेशन आते क्वेस्चन आंसर दे वीडियो तौर्णल में शेयर कर चुक्या हाँ, इसे तरह तरही सेकिंड बुक दा एक पढादर झी और ऌते फोल चैप्टर दा गेंबलिंग मैर्ड शामिलने एना दोने चैप्टर्स दे मैं तर्नल शिर कर चुक्या हाँ, इसे तरह इसे ले पुख दिया कुछ पूम्स ने, जिनाव तौर्णी पोहिks थीप्वैंस by Proseon verse is One, The तीसरी पोईम है दा क्वालिटी ओफ मर्सी ए सारीयां पोईम्स दी कॉम्प्रिहेंसिव एक्सपलानेशन अते पैराफ्रेज अते नाल ही इना दे क्वेस्टिन आंसर्ज दे वीडियो तौर नल में शेयर कर चुक्या हां इसे तरह बच्चेओ प्लस्टू इंग्लिश इलेक्टिव दे जुलाई अते अगस्ट से ले बस नुभी आसी शुरू कर चुक्के हां अते मैं तोडे डियर टू आल दा म्यूजिज दा पंजमा चैप्टर मनु माजरा इस चैप्टर दी एसी कॉम्प्रीहेंसिव एक्स्पलानेशन अते नाल ही इना दे क्वेस्टिन आंसर्ज दे वीडियो कवर कर लाई हां जिस्ते जाके तुसी एस सारे वीडियो देख सकते हैं तांके वाटर तक होजे हथ पौन सकन वाइल इस मदर हैल्ड इम फास्ट बाइद अफ इस चुनिक तो प्रिवेंट इम फ्रॉम फालिंग ओवर माँ दे नाल बैठी है बोड़ चैप्टर दा मदलो किस्तिच तां होनो दी मानुडा रहे हैं उन डेंगलिंग कर रहे हैं किते गिरीन जाबें तां हो दी ट्यूनिक तो ना त्यूनिक दा मतलों दा बैठा जैकेट बच्चे ने जैकेट पाई हुई है ता उच जैकेट नू भड़ी बैठी है उदी माँ क्योंकि बच्चा पाणी बल चुक रहे है ता उच दी माँ जैकेट नू आथ पाई बैठी है किते फालो वर ना कर जे किरना जाए पाणीच इट वह दा सेंट्रल बोट फ़ दा स्टैक फिफ्टी वन विच सपोर्टीड दा वुड़न ब्रीज था एड बील्ट ओवर दा रिवर लिउन्डा पैथ एक रिवर दा नाम है बैठा उसनू अंडरलाइन कार लो रिवर लिउन्डा इक नदी है जी उस नदी दे उपर कोई वुड़न ब्रीज बनेया हो वुड़न दा मदलब लकड़ दा ब्रीज बनेया है उस लकड़ दे ब्रीज नू सपोर्ड करन दे लई बोर्ट्स रखिया हो याने जी किष्टियां वुड़न ब्रीज उपर है निचे बॉड्स ने होदे किन्याने 51 कि फभ्णजा बॉड्स ने जी होना चो इक बॉर्डच है बैठे ने समझोग मणा जाओ वुड़न ब्रीज नू सपोर्ट करने लई साक्यायर केरिय당 conservative回來 kणिशर को सब्सक्राइब मेर का डियां लुकामन अभीमिर வेख सथा अंमेग्रां सब्सक्राइब फैसे बतनिया जए you सब्सक्राइब बत्रूब नहीं तोवर मि एक रानली ने है नहीं में इस पाणी क्या ओड समय मिमें…. जुआिए बन आए क्योंकि कोई भी होर चीज इट्स दा मतलब है रिवर नू कहा गया है फेरोशिस दा मतलब प्यानक डेंजरेस तुम नदी दा मूड तुम नू पता है अपा मनो माजराज भी पड़े है कि पता का द मूड बदल जवे के दुनू पाणी तरुप होए ता पता नी लादा है थे फेरोशिस मूड का दो जे मूड दी दा तुड़े हावएवर ओना सल्ट्री आफ्टर्नून इन मे दा स्ट्रीम वा स्लो और पीस्फुल परन्तु आज मैदा मिनने ता सल्ट्री पानी ज्यादा नहीं है नदी च इस करके स्ट्रीम जड़ी है नदी यह हो स्लो है अते शांत है आज दा चाइल्ड बेंट ओवर इट कुड़ सी इस सिलुएट एंड दा इंपर्सेप्टिवली मूविंग वाटर एथिक वर्ड है बेटा सिलुएट यहनु त्या अन्नाल समझों सिलुएट की हूँड है इक दा उंदा बेटा परच्छामा है ना उन्हों आपा शैड़ो कहा देने शैड़ो ते सिलुएट थोड़ा फरक है सिलुएट की हूँड है कोई अपनी यह कृति बांदी है जीदे सिर्फ जड़ी आउटर बांडरी आओ नजर आ दिये ता सिलुएट इक तरा दी के ओना दोना दा परच्छामा किथे पैर है नदी ते उस सिलुएट नो देख रहे है कौन चाइल्ड उस मुविंग बाटर थे नदीदा चाल रही है ओ जड़ा परच्छामा बंदा देख लिया है इंपर्सेप्टल वी दा मतलब सी बेटा जड़ी चीज आपा समझ नी सक दे सेक्ट जैजी दिस रिफ्लेक्शन ऑफ फिम सिटिं इन दा वॉटर वाज आ क्योरी स्फिनोमिना सम्छिं ये है नदी उन्हों देखो वॉटर दे बिच बैठा अपना परच्छामा देख रहे है ए ओधे लिक कजहा फिनोमिना है फिनोमिना मतलब वर्तारा इन्हों पंज जाग रुकता, अवेरनेस दा मतला होना है, conscious होना, जाग रुक होना, ये में भी परच्छामे बंदे ने, जाग रुक होना, जाग रुक होना, जाग रुक होना, जाग रुक होना, ये में भी परच्छामे बंदे ने, एक उज़ा बन रहा हैं, लेकिन हो की रहा है, कि ओधा जड़ा अपना सिल्वेट है, तछामे बंद रही है, जाड़ी शैडओ बन रहा है, यक्षेणड थे बड़ी होरही है, एलोंगेटिड दा मतलब, हिच या जाना, क्यों थे बड़ा हो रही है, इन्टो एन ओवल, ओवल दा मतलब उन्दा बटा अंडा का, वियो दा जीटी शेप है, हो भी चेंज हो रही है, दे बटी हो रही है, लेकिन उस दी मदर दी जडी form है, फेट इन दा करंट हो, करंट दे विचे फेड होगी, मतलब करंट दा मतलब तारा, तारा दे विचे हो रही है, उस दी अपनी gradual exaggeration हो रही है, gradual exaggeration दा मतलब होली होली बाद रही है, उस दी shadow होली होली बाद रही है, लेकिन उस दी मदर दी फेड हो रही है, लेकिन उस दी मदर दी फेड हो रही, then suddenly he looked away as if self-conscious at having looked too much on himself, as if afraid that if he kept on looking, he would not be able to resist the fascination of his form in the water, फेर अचानक उस अप्रेड, जेकर उस देखदा रहा, ता ओदे प्रति ओखिचया जाओगा, fascination, fascination दा मतलों दे बेटा फ्रेक्शन, खिच, अपा बार बार बेटा कोई चीज़ वाल देखी जाई है, अपनू खिच रही है, ता आपा की करांगे उस चीज़ वाल जा मांगे, होर कोले जा म पानी चीज़, अपना चीज़ अपने वाल खिच रही है, मैं खड़ परा हूँ, ता ही हो कह रही है, लुगड़ अवे, सडनली, अचानक हो दुझे पास से देखन लाग जानदा है, विकोज उनू लाग दा है कि मैं इस सेलवर वाल खिचता जा रहे है, ता इस यूर सेकि कि मदर माता जी आप आथे क्यों बैठे है, as he settled back into the boat for a moment, कुछ पल दे लियो, बोट दे विच बैठदा हुया, बोल दा है, क्योंकि हज दकता हूँ, lean over हुया है वे, उनू एकदाँ बिच्छे हट गया, अवो अपनी मानू पूछ दा है, पहला क्यों आप आथे क्यों क्यों बैठे है, we are eating the air child, his mother replied vaguely, as she sat melting away into her shadow in the stream, अवो दी मदर vaguely जा, vaguely मतलो, जड़ा clear जाना हुवे, unclear, जिन्हों आपा कहनने है, अचे, यहां answer जा देंदी है, क्यांदे, अपा हवा, enjoy कर रहे है, हवा का रहे है, eating the air, मतलो, जो अपा ओपन चे जाके, air नूँ, तो यहां अपना, कमरेज बैठ बैठे सांग उटन लाए, अपा की कहनने है, अमारे जाके हवा, जाके हमां में, उनू कहनने, eating the air, why do we eat the air, म अपाद, चिक्यों बैठे है, air चिक्यों बैठे है, open चिक्यों बैठे है, ask the child, opening his mouth wonderly, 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 मतलब, अदपुत, तरिक्ये जे दे नाल, उच्छु खुंदे होयो, अपना mouth, open करके question कर दा है, क्यासी, air चिक्यों बैठे है, we want to see a bit of life in the evening, my son, she replied, with a delicately evasive smile, एक, प्यारी जी, evasive मतलब, जद अपा, answer पूरा देंदी, कोशिश ना करिये न, ता, मतलब, evasive smile दा मतलब, जद अपा, खुल के ना, smile दें, खलकी जी, smile दें, उन्हों अपा कहने, ता, इस तरह दी smile देंदी, ओधी मतर कहने, आपा, शाम दी जिंदगी दा, अनन्द ले रहे, we want to see a bit, आप बित दा मतलब, थोड़ी जी, के शाम दी जिंदगी दा नन्द लेन, बैठे हैं थे, he turned away, more amazed than satisfied by her answer, ओधे answer तो एनना ज्यादा satisfy नहीं हुंदा, ज्यादा amazed हुंदा है, amazed दा मतलब, हरान जा हुंदा है, his pure new consciousness was innocent of this aspect of reality, the river and the reflection of his form in its water, ता, इस लाइन दे विचे दस्ते आ गया है, के जड़ी ओधी ये water दे विचे form बन रही हैं, ओधे प्रतियों ज्यादा conscious है, मदर दे जड़े answer आ रहेने, ओना दे प्रतियों ज्यादा conscious नहीं है, ज्यादा जाग रूप नहीं है, लेकिन उन्हों अपने जड़े reflection बंदी नजर आ रही है, पाने इचे, ओधे वालोदा ज्यादा त्यान है, इस लाइन दा मतलब यह है, पूर्थ पेरा, he bent his head to look at it again, क्योंके conscious है हो, बार बार reflection दे प्रति, फेर अपना head bent कर देजी, इस वाल देखन दे ली, इड़ दा मतलब यह थे reflection नहीं के आ रही है, दा image had now crystallized into more shapely form, and was not merely vague and silent in the distance, होन ओधे जड़ इमेज है, ओ ज्यादा crystallized होगी, crystallized मतलब clear होगी, ज्यादा साफ होगी, ज्यादा shape चागी, more shapely, ज्यादा shape चागी होधी reflection, ओन हो, वेग नी रही, unclear नी रही, ज्यादा अच्छी बनगी, फिफ्थ, mind, you don't fall, looking into the river child, worn his father from where he sat smiling benevolently on the high stern end of the boat, ता उन्हों से बोरत होगी दा फादर भी बैठा है, कित्छे बैठा है जी, on the high stern end, stern दा मतल होगी बैटा, backside, वेखो बोर्दे दो हिस्से होगी है, बोर्दा इक पासा अधर लाओंदा है, यह प्रांट वाला हुंद है एक यह दर वाला हुंद है बैक वाला हुंद है उष्ट आफ दा बोड के बोड दे जड़ा बैक एंड है उसते बैठे यह रिखिए नाल बेड़े प्यार जे दे नाल smile करदा हुए father उसनों warn करदा है suchet करदा है mind ते आन रखी mind दा मतल वैथे man नी है mind दा मतल हुए ते आन रखना कि ते आन रखी कि ते गिरना जही river ते देख दे हुए just as the child gazed had drifted from his own form to the reflection of sun supplanted into countless stars upon the moving water हुए देखो child दा ते आन किदर हो गया पहला child दा ते आन अपनी reflection वाल सी उनो दा ते आन drift हो गया पटक गया किदर from his own form अपनी form तो पटक गया किदरो to the reflection of sun sun दी reflection भी ता पणी ते पह रही है क्योंकि sun दे गर कही हुए ता ओधी reflection पानी ते पह रही है काउंटलेस स्टार्स, सितारे या मंगू, जिनना उंके गिने नहीं जा सगदा, उमें दिख रही हैं, सिस प्लेंटर दा मतला हुंदा है वेटा, पीसीज, चोटियां-चोटियां किरना पानी दियां, जडियां, उसनों किनी दिख रही हैं, उद्रोदा त्यान हो गया, अपन किनी रिफलेक्शन तूंग, स्टुडेंट्स में प्लस वन अते प्लस टू क्लासिज दे जनल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाय हुए हान, इना वीडियोज नु देखन दे ले तुसी यूट्योब दी सर्च बारते जाके दीपक क्लासिज दीजिए जो मैं वीडियोज बनाया हन, वो शामिल हन, प्लेइलिस्ट वाले सेक्शन ते जाके तूसी सारिया प्ले लिइस्ट प्लेज प्लेजिश प्रापत कर सकते हूँ, तो आधे डिवीडियोज प्लेजिब तो अनूंद गारते छूसी देने लिए सारिया प प्रापत कर सकते हूं इसे तरह मैं Class 11, Class 12 द् vermeņ घ्रापत हो जाने है ताह ओस सारी है वीडियोस तो अनू प्रापत हो जाने हुएं ते एक प्लेइलिस्ट in English legislative Class 11 दि वी है आथ ए उस देवीश तो आनू सारी है Class 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जाने है ता मैं तोनों सारे आनों अपील कार दा हां के एक वार तुसी दीपक सूद लव लर्निंग टूलीड चैनल ते जरूर विजिट करो सिक्स पेराग्राफ वेगली ही हर्डीस फादर्स वाइस एन इकुली वेगली ही सौ दा सन डांसिंग इन दा रिपलिंग स्ट्रीम तोनों पता होदे पिता उसनों अवाज देंदे आंभी तू ते आंड़ाख गिरना जाहीं पानीच पड़े आना पां पंजमें बैरेच ता उसनों थोड़ा जी वेगली ता मतलब अन्क्लियर ली द्वार तो वर्ड आ रहे हैं के उसनों अपनी पिता दी अवाज सुंदी है अट एसे तरह उसनों नदी दे विच जड़े रिपल जे बंदे हुंदे ने गौल गौल जे ता ओ डांस कर दे हुए संदे रिपल जो उसनों नजर आंदे वी उसनों वेगली नजर आंदे, क्लियर नजर नहीं आंदे बोध इस साउंड ओफ इस फादर's वाइस एंड दा साइट ओफ दा संस रिफलेक्शन डिस्टर्ब इस अटेंशन, उन्हे दोने जिजना, एक दा फादर दी वाज के माइंड करते आं रखी, ते दूसरा संदी जड़ी रिफलेक्शन है जो ओ देख रहे है उसनों डिस्ट सिकेन रिफलेक्शन, अपने मदरों इस छो दो नोन, थनों फणा धन्दी कोशिश कर रहे है उस्ताइच संदी जड़ी रिफ लिंग स्ट्रीम दे विच्ट, जड़ी आपने चोड़ा त्यान हो गया देखो दात्यान किते हो रहे हैं। ओन वुड़ दे क्षोटे-छोटे पीस लखकर दे क्षोटे-छोटे पीस पानी तैर के होदे वाल आ रहे हैं। रीचिंग आउट नो कि पानी चल रहे हैं इस्ट्रीम है नदी है। दूरों छोटे छोटे लकड़ दे पीस होदे वाल आ रहे ने, केम फ्लोटिंग, फ्लोटिंग ना मतलब तैर दे होई, उस वाल आ रहे ने, हुन उना नू फड़न लही होदा त्यान होगे, कि अपाँ छोटे छोटे पीस फड़िए, उने ये कर दे होई, उनना ये एक टे इरजा बना रहे, इक टे अपर राख रहे है इस तरह, इना पाइल, उननो पकड़ के, ना पिसान, पर जिमें ही होटे थोड़ा वड़ा होंदा है, आस दे ग्रू इन नंबर, ता जदो वाज़ान दे हैं पीस जे, ता पाणी फिर एकदम आदा है, उननो बहा के लाए जन्दा है, फिर उननो फड़न दी कोशिश कर दे है, अपने आम एक्स्टेंड करके, बच्चे कर दे हैं, बच्चे नो काम मिल गया, ओ काम कर लना किया, समाव दीज ही वोड अर्वेस्ट, और वो इरिटेंट नहीं हुंदा है, इसका मच केयों कियों, और वोड इरिटेंट नहीं हुन्दा है, अन्मा लोग बैचे ने कम किता है न ओधाँ हो गया अनों कוलेक्ट कर दे上 है फिर उपना जड़ा खज़ने उना पिसान दा बनान दी कोशिश कर दे है। जिस तरीके नाल उपर उड़ दियां, तेज हों दियां, होली हों दियां, वो उसे तरीके दे नाल अपनी खेट जारी रख रहा है। उसे तरह प्ले कर रहे हैं, तो पूरा इंज्वाय कर रहे हैं, पानी दियां, वेवस दा है, एस लाइन दा मतलब वे आज आपा समझे दी कोशिश करें। वाइवसिटी दा मतलु दान दसे हम है कि कॉलिटी ओफ बिंग लाइवली जो दो बन्दा बहुत ज्यादा एनरजी नाल खेल दा है, उसनों पाइवसिटी कहा है। वन्स वाइवर, इस हैंड्स ट्रें टू सेव अट लिटल पीस ओफ वूड एक वरी क्यों दा है कि उधा जड़ा हैंड है, ओहू सेव कर लाइन दा है एक छोटा जाप पीस ओफ वूड उनू पकड लाइन। वेन ओल दोज याड प्लेक्टिड वर लेट लूज बाइदा क्रंट अला कि उसने पहला पकड के रखे हूं देने, ओहू इकदम क्रंट अंदी है, वेव अंदी है, उस हरे उस तो पीस लाइजान दी है, लेकिन एक पीस ओफ पकड अंदी पीछ कामया हो जान दा है। एथे एक फ्रेज है, लेट लूज, लेट लूज दा मदल होंगा है कि जदो पकड सादी टिल ली पाजे किसे चीज तो, पकड टिल ली पाइना हो उन्हों कहें देने, लेट लूज, एंडी मेर ली जम्ट आउट ओफ इस मदर लेप, क्योंकि अपनी मदर दी लेप्च बै एंड लूग डांवीद एप्रीहंशन इन हर हस्बेंड फेस, और अधिन अधि शी ओधी मदर ली कहा गया, उसदी मदर उसनू पुल बैक कर दिये, पिछे किछ दिया, अते फिर थोड़ी जी डर के, डांवीद, अधिन जदो कुछ बोल दी नहीं है, अप्रीहंशन दा मतल ऐपनी वाइफ नु न wen सीरिक्गे दी ना देख दिया, ऐनशी डर्न टु बीदा चाइल्ड, तो रीमास्टेंग़ेंड ली फेरो थोड़ा जाना विरोध कर दिया, अधिन दा मतल होंगा है विरोध करना, प्रोटेस्ट करना, विरोध होई खता विरोध कर दिया विरोध क ते ना जाओ, स्टे दा मतलब एदर उदर ना हो वो, to the sides. 8th paragraph, a little shaken by his mother's sudden pull and angry remonstrance, he struggled out of her grasp and sat in safety on a plank of wood that might have served as a rower seat before the boat was turned to use to sustain the weight of the bridge. कापी लबी लाईन, उन्दे को मदर दा एकदम sudden pull आया, उन्हों खिच्चे उन्हें अपनी तरफ है ना, shake जा लगया, उन्हों चटका जा लगया, आथे फेर वो थोड़ी नराज भी होई है, angry remonstrance दा मतलब विरोध है ना, वो थोड़ी नराज भी होई है, ता ओहो, उस दे ग्राप तो थोड़ा श्रगर आउट करने कोशिश करदा है, मतलब के, उस फट्रव थोड़ा चुट जान्दा है, आथे एक लगकर दे फट्टे होटे बैट जान्दा है, plank, plank दा मतलब होई हुटा, ओं कादेली हुंद है क्योंके rowers दी seat हुंदिया हुट, rowers दा मतलब हु बिरिज दे वेट नू सस्टेन करन दे लेगी, बिरिज दे वेट नू भी ओ जड़ी बोट है चंगी तरह सहार लवे ओदे लेगी रख्या हुआ है, बैलेंस बनान दे लेगी ओफटा रख्या हुआ है कुछ मुमेंट दे लेगी, कुछ पल दे लेगी, ओ शान बैड़ दे जिम्योदी मां केंदी है बट इस सिक्रेट स्प्रिंग्स ओफ एनरजी बस्ट फोर्थ अगें सून पर बच्चा की में शांतर हुगा जी बच्चा दा शांतर हैंगी साधा इक दम होदे अंदर फेर उर्जा पैदा हुँदी है शिक्रेट स्प्रिंग्स ओफ एनरजी बस्ट फोर्थ बस्ट फेर फुट के बाहर आंदी है जल्दी हुई सून दा फलश ओफ दिस्क्रेजमेंट फ्लैट फ्लैट फ्रॉम इस फेस जड़ी चिडक उनों पही हुँदी है छोटी जी ओदा डर होदे चेरे तो चला जानद है डिस्क्रेजमेंट था मतलब हो थी कि जड़ी उनों चिड़कनी पही है एंड़ नौटी लाइट चाज्ट इस आइज दिज ब्राइट स्पार्क्स ओफ गेटी अते बच्चा बेटा उन्हें भी आगेज भादि His lips were covered with a smile उन्हों दे लिप्स ते एक समाईल आ जान दिये जी रोज उठ दे एंड सकेंड दा ब्रिज भी चेंड दा बोर्ट एक्रोस दा रिवर अथे पूरे ब्रिज नू जड़ा बनया हूं दा नदी ते लिउंडा रिवर ते बनया हूय है उस नू देख दै एथे स्केंड दा मदल उन्हों ब्रिज दे अपरहूं दी जान दे दे लड़क आदमिया ते ओरता नू ब्रिज दे अपरहूं दी जान दे एव दे लिवर वाल देखन दे लई और स्टैपिंग इंट दा बोर्स कुछ बोर्स दे विच उतर जान दे ने तुरेस्ट आवाइल फ्रों दा टोयल हो दा जर्णी दा हीट आठाविए दे आफ्टरनून टाइम आ अपड़ याट्रा कित्ते हों दी है ओधी थकावट तोयल, तोयल दा मतलब है थे, ठकावट तो है, उस दी ठकावट दूर कर लियो हो, थोड़ी देर बोटते भी बैठ जन देने, कुछ जने, तोयल, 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 यह जने, कुछ फोर जडे लोक ने, आपने डांटी जने, लियो खचरान, आते बक्रियान, उनना थे हर्ड्स दू, हर्ड्स दा मतलब है थे, वीटा, चुण्ड नू गहा जन्द है, को चुण्ड नू लेके जा रहे ने, उनना उननू स्टियर कर रहे ह मतलब के ड्रेक्शन दे रहे हैं पाइक अधर उदर ना जान प्रिज दा मसल है लोड़िड विद आल काइंड आप गुड्स एंड चैटल्स चैटल्स शबद आया है एदा मतलब हुटा समान गुड्स दा मतलब भी समान हुझद है धूर्स एंड चैटल्स डॉंकि दे उपर कुछता समा राके लाके जान गे न हुपार चैटल्स कहने है उन्होन देव डॉंकि ने जा गोट्स ने उन्होन देव पर समान पर धाव तरहा क्लियर आव दी डेंजर आव देंजर सुए फर लिंग इंता रिवर क्योंके ओना नो हो steer कर रहे ने ताके ओना रिवर्च गिरना जा ओना नो direction दे रहे ने These latter were big, burly men, ferocious and red like the robbers his mother had told him about in a fairy story उन देखो उसने न इस तो पहला जिटी line आई है काफी बड़ी line आई है He could see men and women तो ए लाइन स्टार्ट हुंदी है तो देखो एक किते कतम उन्दी है falling into the river उन ए पूरी line देविचो उसने कई तरह दे लोका दा जिकर किता है कि कुछ ता सिर्फ जा रहे ने कुछ खड़के देख रहे ने कुछ बोर्च उतर जान देने कुछ गोर्स नो चरा रहे ने गोर्स नो steer कर रहे ने ट्रेक्शन दे रहे ने ता जड़े end वाले ने जड़े गोर्स ता डॉंकीज नो लेके जा रहे ने ओदे ली letter शबद यूज होया letter letter बाद वाले letter दा मतलब होंदा है बाद वाले persons उन्हें जड़े बाद वाले बंदे सी के जड़े के गोर्स ते डॉंकीज नो ड्रेक्शन कर रहे सी ओ काफी बड़े सी बिग बरली दा मतलब स्ट्रॉंग स्ट्रॉंग सी के रिष्ट पुष्ट सी के मैं सी के आदमी सी फेरोशियस पहला विशवद आया प्या अनग जेज लग दे सी एंड रेड अते लाल भी सी के हो वो कितना दे नजर आ रहे सी जिमें रोबर्स हुने है रोबर्स हुने है रोबर्स हा मतलब होंदा पेटा ड़कू मतलब के जालिम तरिख़े न आल मार रहे सी विद ह्यूज स्टिक के एक लंभी छड़ देना स्टिक दा मतलब के लिए छड़ सोटी तू ड्राइब देम फास तांके ओना नू तेज लहके जान विद दो दा पूर अनिमल्स वर कोई किंग अंडर दा वेट ओन देर बैक्स अब पुछारे जड़े पूर अनिमल्स स्टिक है विचारे जड़े अनिमल्स गड़े डॉंकी ऑन गोट्स वह बचारे शेक कर रहे सी पुएकिंग दा मदलना वेटा शेकिंग शेक दा मदला खिल रहे सी क्योंकि ओना दे बैक्स से वेट पाया होया सी आप पड़े हैं ना पहलां? गुड्स एंड चैटल्स, उनना दे बैगती ही लग्दियां हुई हैं ने और उचार एक काम भी रहे सेगे हो, शेक काते से The child was frightened with a group of them past shaking the whole wooden structure with a powerful thumping of their heavy feet उन बच्चार अचारा डर गया क्योंकि जदो बैटा ब्रिज दे अपर हो दियो, सारा herd जा रहे है, donkeys दा, goats दा तो न दे जड़ी thumping हो रही है, पैरा दी खड़कड़ा हाट हो रही है, उन जड़ा wooden bridge है ओ हिल वी रहे है, अवाज भी कर रहे है wooden structure है जड़ी, heavy feet दे करके जड़ी thumping, पैरा दी अवाज है, उदे नाल बच्चा की हो गया, frightened, डर गया गया frightened दा मतलब एथे, डरना है it seemed as if the bridge was which honest workman had taken years to build would yield to their heavy clumsy gait and then everyone would go swirling fast down the street उन ते को बच्चा imagine कर रहे है उन्हों एह लग गया, कि जमें जड़ा bridge है बहुत ही इमानदार workman, कारीगरा ने थे workman दा मतलब कारीगर हो गया के कारीगरा ने देखो किन्ने साल लाके बनाया होना है टेकनियर्स, किन्ने साल बनाके two build बनाया होना, हुन आए लग दे भी जड़ी पारी जी, कलमजी जी, पैडी जी, गेर दा मतलब है थे चाल, के जड़ी जिस चाल ना लहे, गोट्स चाल रही याने, डॉंकी चाल रही ने यह आए लगूगा जी में, यह हुन नदी जी गिर्जू सारा ब्रिज, स्वर्लिंग फास्ट डाउन दा स्ट्रीम, बच्चा है, इमेजीनेशन कर रहे है, शाउटिंग एंड स्ट्रॉगलिंग टू कीपा फ्लोट इन अटर कंफ्यूजन एमंग दा फ्रोथिं वेव्स, आ उपर रहन लई, पानी दे, उपर रहन दे लई, फिर राम रोडा पहुगा है जी, एह जा कुछ होगा, किते होगा, एमंग दा फ्रोथिंग वेव्स, फ्रोथिंग दा मदलों दा वेटा, फुल ओफ फॉर्म, उन्तों पता है ना के, पानी जदो कठा जा हो जान दा काफी, ुल दाना है, उन्तों पिल फ्रोथिंग रखे दा है, काफी इक या, और बन्तों कई ना, क्ला दू नदीचे डिगन गे ते फेरे बचान दी आपने आमनों कोशिश करन लई चिका मारन गे चैल नो नहीं नहीं पता भी क्यों होगा वाइड इस शूड हैपन के क्यों होवे नोर वाट इग्जेक्ट फॉर्म इड वूड टेक इफ इडिड इड हैपन जे हो है किस सिरकनल होगा वह नहीं पता है थे चाoniaखोए ते चायल्ड दी साइकोलोजी दी गल अरही है बच्चा सोच रहे लेग सबकर के गिरे क्यों गरनगे नहीं पता जे गरनगे किस तरिक्के ना गरनगे यह नहीं पता वह जस्ट अफ्रेड देट इट माइट हैपन उनु सिरफ एनना डर है के एट हो सकता है इट माइट हैपन एट गिर सकते हैं and in order to escape from this dreadful prospect of future he looked away towards the hollows in the shore on both sides of the rising stream उन क्योंके बच्चा डर गया उन उना वल्ली देख रहे हैं उनों दा त्यान अपना हो दुझे पासे कर रहे है तो dreadful तो ड्राना prospect of the future है prospect दा मतलब है के आस है उनू के हमें होगा expectation है होदी है ता फिर ओ अपना त्यान looked away किदर त्यान कर लेंदा है on the shore ुझे दे선 कर लेंदा है जिथे के stream rise कर रहे है जिथे के पणी जारे है मतलब होदा त्यान किदर हो गया नदीडे कंटे जह गया अ देखो बच्चे दा त्यान किस तरीक्य दे माल चनदे संधी रिफ्लेक्शन वाल जानद potencial ये बच्चे दी एक मानसिक्ता दखाई हुई या कि बच्चे आगे में सोच नाइं पैराग्राफ कि कोड धेर था मॉणफूल वॉटर बटिंग इंटू दरा रोक्स कुनों देखो क्योंके शोर वाल देखन लागया खिनारे वाल देखन लागया तक किनारे तता उनों पता बच्चे ओं चुटनना कंदी है रॉक्स दे नाल जाके जडियां वाटर हुण दियाए वेस हों जा बैलुटभा ऩो महला है कि जो जाके विपनारे कि इए जाके फिड या क्षित या थितन थै लिजी आओ हम फिल यंी नहीदी चोच रहां हूं इं ल Kita जाके पत्तर आनगार रहा हूं बच्छा जोच रहा है मांफूल वेल नहीद इए सट लगदी हूं एन आधे उनु तरह दरह दे दे रहा ने दे नहीं है वैनिश वैनिश दा मतलव अलोप हो रहे ने एदन ये चीज़ा उसनू नजर आ दिया रहे लुग्ड मोर इंटेंटली एंड कुड रेकोगनाईज दा फ्यू हैड्स फ्लोटिं इन दा वाटर अ उत्या आणनावा देखदा जी इन ट्या आणनावा वाटर ये उसनू ईन लगदे वी वाटर ते ना कुछ हैड्स सिर बंदियां देश फ्लोट कर रहे ने हेड़ी हेड नजर आ रहे उनु बंदियां दे सिर नजर आ रहे ने बट लाइग दा डांसिंग शैड़ो देट प्रोजेक्टेड देमसेल्स फ्रॉम दा किककर ट्रीज इन्टू दा शिमरिंग स्ट्रीम उन एथे कई गलांदा जिकर कर रहे देखो बच्चा आओ उनु की दिख रहे हैं किककर ट्रीज दे उपर कोई चीज पर ही है ओधी शैड़ो डांस कर दी उनु नजर आ रही है पानी हिल रहे है ना पानी हिल लूगा बेटा ता जड़ी रिफ्लेक्शन बनूगी पानी तो भ उस फ्रॉम दा दिम वाइट मिस्ट अक्रोस दा बॉटर फिर उसनु वाटर तो जड़ी इक डिम जी वाइट जी मिस्ट मिस्ट दा मदल हुन दा तुंद है ना ओथो जड़ी ब्रीज आ रही है कूल जी ओभी उसनु फील हुन दी है लाइक दा फॉर्म एमंग विच दे वह उसनु फोम भी नजर आ रही है वोम ही फ्रॉक्स जिदी का लोरी है चाग बंदी है नू उन्हों एदधर उद्दर जान दी है टू एन फ्रो टू एन फ्रो दा मदल हुन दा पेटा एदर उद्दर जाना इदर उद्दर जदो कोई चीज मूव कर दिया नहों पर तु मैं फ्रोग एंट सा फ्रेज उन्हें सारियां चीज ना उसनु दिख रही याने दे सीम तू दा चाइल पर प्लेसिंग अन्रियल एंड इन दिस्टिंक्ट पर जड़े उसनु है नजराए से गे उसनु थोड़ा जा परफ्लेक्स कर दें ने परफ्लेक्स दा मतलौं दा बेट कन्फ्यूज के उसनों कन्फ्यूज है कर देंगे